आप लोगों को समाज सुधार अभियान से नफरत है अगर नफरत है तो यहां से चले जाईए बाहर प्षा आयोग्य है महापापी है जो रास्त पिता पापू की बात को भी नहीं सुनता है अब समझता है तो उसका क्या मतलब पिछले दो बरस में नितीश कुमार को बहुत घुसा आया कभी मंच पर घुसा है कभी सड़क पर घुसा है कभी सदन में घुसा है मतलब बात बात पर क्रोधित दिखे नितीश कुमार लेकिन इस बार मामला क्रोध का नहीं शोध का है कि वाकई नितीश कुमार बिहार की मुख्यमंत्री बनाएगी आभी तो दिल्ली टेक करेगा अगर राज सभावे चले जाएंगे तो भारती जनता पार्टी का ही कोई बने ऐसा क्यूं माना जा रहा है कि नितीश हटे तो बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री होगा इसकी अपनी वजा है देखिये इसे बिहा बीजेपी का अकड़ा अब 77 सीटों का हो गया है मतलब ये कि 2020 में हुए विधान सभा चुनाव के बाद बीजेपी और जादा मजबूत हो गई है बिहार में बीजेपी के नेताओं ने कई बार लोईन ओडर को लेकर नितीश सरकार पर निशाना साधा लोईन ओडर के मसले इतना ही नहीं गिर्राज सिंग्ने तो नीतीश सरकार के लोईन ओडर पर सवाल उठाते हुए यहां तक कह दिया कि बेगू सराय में हिंदू सरक्षित नहीं है कि बेगू सराय में रजवरा में अगर हिंदू नहीं रहेगा तो कहां रहेगा मैं देख रहा हूँ कि कल से परसाशन करविया हिंदूओं को तबाह करने का हो रहा है मतलब ये कि बिहार में बीजेपी के नेताओं की मन्शा तो यही थी कि सीयम उनका हो अब खबर ये है कि नीतीश कुमार अगर दिल्ली गए तो बिहार में सीयम बीजेपी का होगा की तलाश कर रही है और इस बात की भी पूरी संभावना है कि इनहीं दोनों जात्रियों में से बीजेपी का कोई मुख्यमंत्री हो सकता है केंद्र सरकार में ग्रेह राज्यमंत्री नित्यानंद राई के नाम की चर्चा है वो बीसी वर्ग से आते हैं जहां तक जेडियू के दो उपू मुख्यमंत्री बनाए जाने का सवाल है तो जेडियू के रास्ट्री अध्यक्ष और मुगेर से सांसत ललन सिंग और बिहार सरकार में सिक्षा मंत्री विजे चौधरी और मंत्री श्रवन कुमार में से किनी दो चेहरों को उप मुख्य मंत्री बनाने के लिए मुहर लग सकती है इन सारी खबरों के बीच सार ये है कि बिहार में लॉयन ओडर के मसले पर नितीश कुमार की किरकिरी कई बार हुई बीजे पी के साथ उनकी सरकार जरूर है मगर खटपट लगातार होती रही बिहार में नितीश कुमार के गिरते ग्राफ का फाइदा बीजे पी को सीधे तोर पर मिलेगा रोहित कुमार सिंग पटना आज तक